देश पहले आर्थिक मंदी से जूझ रहा था और अब महामारी की चपेट में है। इस बीच आए नए आंकड़े बताते हैं कि देश की कंपनियों पर वैश्विक स्तर पर भरोसा कम हुआ है और पिछले पाँच महीनों से दुनिया भर के निवेशक भारत के कॉरपोरेट बॉन्डों में अपनी हिस्सेदारी घटा रहे हैं। National Securities Depository Limited के आंकड़ों के मुताबिक भारतीय कंपनियों के ग्लोबल निवेश में पिछले पाँच महीनों में लगभग एक दशमलव पाँच नौ लाख करोड़ की गिरावट दर्ज की गई है। निवेशकों के भारत से मोहभंग होने की सबसे बड़ी वजह है कोरोना वायरस, जिसका आंकड़ा देश में चार लाख के पास पहुँच गया है। निवेशकों को चिंता है कि अगर इसी तरह मामले बढ़ते रहे तो बहुत जल्द भारत का कमजोर स्वास्थ्य ढांचा चरमरा जाएगा और हालात काबू से बाहर हो जाएँगे। यही वजह है कि निवेशक भारत की कंपनियों पर भरोसा नहीं बना पा रहे हैं। कई भारतीय कंपनियाँ पैसों की कमी के चलते खुद को सिकुड़ती नजर आ रही है। लेबर, बैंक क्रेडिट, छटनी, सरकार से मदद, इन्वेस्टमेंट, कम कैपिटल वगैरह की कमी के चलते कंपनियाँ ग्रोथ से दूर रह गई हैं। इस साल रिकॉर्ड कॉरपोरेट बॉन्ड की गिरावट के साथ पहले से जूझ रही कंपनियों के लिए आगे भी मुश्किलें बढ़ गई हैं। दूसरी तरफ रेटिंग कंपनियाँ भी आर्थिक मोर्चे पर भारत को लगातार चेतावनी दे रही है। फिच रेटिंग्स ने गुरुवार को भारत की रेटिंग पर अपने नजरिए को फिर एक बार नकारात्मक में बदल दिया है। फिच ने कहा कि महामारी ने विकास की दर को काफी कमजोर कर दिया है। इसी तरह मूडीज ने भी इस महीने की शुरुआत में देश की रेटिंग घटा दी थी और अपना नकारात्मक दृष्टिकोण रखा था। ऐसे में भारत के लिए इस महामारी में आए आर्थिक संकट और वैश्विक निवेश के भरोसे से उबर पाना मुश्किल लगता है, क्योंकि सरकार इसको जमीनी स्तर की जगह बस ऊपरी सतह पर परख कर सिर्फ घोषणाएँ कर रही है। अभिषेक कौशिक की रिपोर्ट, गो न्यूज़।